आपके अपने YouTube channel STUDY PLUS में और आज आपके बीच में लेके आया हूँ यहाँ पर उत्तराखंड की वीडियो जिसमें हम यूके जीके का पार्ट सिक्स डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले पांच वीडियो आ चुकी हैं, अगर आपने वो नहीं देखी हैं तो उनको डिस्क्रिप्शन में जाके देख लीजिएगा। तो ये एक्सप्लेन वीडियो है जिसमें हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की। तो पहली बार चैनल पर आए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, बेल आइकन को कीजिए एक्टिवेट आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, उत्तराखंड में घंटाकर्ण मंदिर किस जनपद में स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा टिहरी जनपद। वहाँ पर घंटाकर्ण मेला भी आयोजित किया जाता है। अगला है, पाताल रुद्रेश्वर गुफा स्थित है। इसका सही आंसर हो जाएगा चंपावत। पाताल रुद्रेश्वर गुफा की खोज सन उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी, जब चौदह वर्षीय बालक के सपने में माँ दुर्गा का दर्शन हुए थे तो माना जाता है तब से इसकी खोज हुई थी। अगला है, उत्तराखंड में मीठी मूलियों का शहर किसे कहा जाता है? मीठी मूलियों का शहर कहा जाता है द्वाराहाट को। द्वाराहाट में आ, पाली पछाओं जो कत्यूरी थे उनका एक शासक मतलब उनकी शाखा निवास करती थी और यह उनका एक प्रमुख केंद्र था। और द्वाराहाट को उन्होंने तीस से ज़्यादा मंदिरों मंदिर यहाँ पर बनाए थे। ठीक है, स्थापत्य कला के लिए बहुत प्रसिद्ध है द्वाराहाट। इसको हिमालय की द्वारिका के नाम से भी हम जानते हैं। और प्राचीन समय में पश्चिम अगर हम बात करें प्राचीन समय में चारधाम यात्रा के प्रवेश द्वार के रूप में भी इसको जाना जाता था। अगला है, उत्तराखंड में सबाला सबाली बानू <clears throat> किस खेल से संबंधित है? सबाली बानू जो है यह टेबल टेनिस से संबंधित है। अगला है, उत्तराखंड में पार्वती ताल के जनपद में स्थित है। पार्वती ताल स्थित है पिथौरागढ़ में। अगला प्रश्न छठवां, दरबार साहिब की जनपद में स्थित है। दरबार साहिब की स्थापना देहरादून में की गई थी, जो देहरादून में स्थित है। सन सोलह सौ निन्यानबे में गुरु राम राय द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। अगला है, चित्रकार मौलाराम का पारिवारिक पेशा क्या था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सुनार। चित्रकार मौलाराम के जो पूर्वज थे वह सुनार थे और बाद में उन्होंने सुनार का काम छोड़कर चित्रकारी में हाथ आजमाया और वो चित्रकारी में उनका बहुत बड़ा नाम हुआ। अगला है, निम्नलिखित में आषाढ़ी आषाढ़ी कौतिक किसे कहा जाता है, किस मेले को कहा जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा बगवाल मेला। बगवाल मेला जो लगता है आषाढ़ के महीने में यानी रक्षाबंधन के महीने में चंपावत के देवीधुरा मंदिर में लगता है। माँ बाराही का देवी मंदिर है वहाँ पर, वहाँ पर लगता है। देवीधुरा आ, हमारे आ, जो उत्तराखंड में फेमस है दो दो तरीके से है। एक तो प्रागैतिहासिक कालीन या पाषाणकालीन अवशेष यहाँ से प्राप्त होते हैं, दूसरा फिर यह मेला यहाँ पर जो है अनूठा प्रकार का मेला है। बगवाल प्राचीन समय में बहुत जगह खेली जाती थी, लेकिन अभी फ़िलहाल जो है बगवाल का जो विस्तृत रूप देखने को मिलता है वो चंपावत के देवीधुरा में ही देखने को मिलता है। हेवनहुड नाम के व्यक्ति थे जिन्होंने प्रागैतिहासिक कालीन खोज सबसे पहले उत्तराखंड में की थी। तो हेवनहुड ने सबसे पहले चंपावत में ही इसकी खोज की थी। ठीक है, अगला है उत्तराखंड में रामनवमी नामक आभूषण यानी किस आभूषण को कहा जाता है? उत्तराखंड में रामनवमी जो कहा जाता है वह गुलबंद यानी कि गले में पहनने वाला एक आभूषण होता है, ठीक है, उसको कहा जाता है। अगला है स्वतंत्रता से पूर्व संयुक्त प्रांत की प्रांतीय परिषद में कुमाऊं प्रांत से प्रथम सदस्य कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा गोविंद बल्लभ पंत। गोविंद बल्लभ पंत जो थे उत्तराखंड के स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों में से प्रमुख व्यक्ति माने जाते हैं। इन्होंने राजनीति में बहुत कार्य किया और धीरे धीरे इन्होंने कांग्रेस में अच्छी पकड़ बनाई और कांग्रेस में अच्छी पकड़ बनाने के साथ साथ ही यह यूपी के प्रथम सीएम निर्वाचित हुए। सबसे पहले सीएम जो थे यूपी के सबसे प्रथम सीएम बने उत्तर प्रदेश के। उसके बाद आज़ादी के बाद इन्होंने गृह मंत्रालय के रूप में भी, गृह मंत्री के रूप में भी कार्य किया। सन उन्नीस सौ सत्तावन में इनको भारत का जो सर्वश्रेष्ठ होता है भारत रत्न पुरस्कार दिया गया। उत्तराखंड के एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जिनको यह पुरस्कार मिला है अभी तक, ठीक है। और इनका जन्म अल्मोड़ा के खूट ग्राम में हुआ था। अगला है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। परमार वंश का चरित्रहीन राजकुमार किसे कहा जाता है? परमार वंश का चरित्रहीन राजकुमार जो कहा जाता है यह कहा जाता है पराक्रम शाह को। अगला है अभागा शहजादा किसे कहा जाता है? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ए, सॉरी, इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सुलेमान सिको, ठीक है। सुलेमान सिको जो था दारा सिको का बेटा था, ठीक है। दारा सिको का बेटा था सुलेमान सिको। और जब दारा सिको के और उसके जो भाई थे औरंगजेब, मुराद, इनके आपस में जब उत्तराधिकार का युद्ध हुआ तो दारा सिको का बेटा जो है भाग का भागकर वो उस समय गढ़वाल के जो राजा थे पृथ्वीपति शाह, उनके शरण में गया था। ये सोलह सौ अट्ठावन की बात है। और सोलह सौ अट्ठावन में सुलेमान सिकोह को पृथ्वीपति शाह द्वारा शरण दी गई और पृथ्वीपति शाह द्वारा शरण देने के बाद वह काफ़ी समय तक यहाँ रहा। बाद में इनके एक बेटे ने उनको पकड़वा दिया था, ठीक है। तो औरंगजेब ने जय सिंह के बेटे राम सिंह को भेजा था इनको पकड़ने के लिए और बाद में इनको पकड़ कर इनकी हत्या कर दी गई थी, इसलिए इसको अभागा शहजादा के नाम से भी हम जानते हैं। अगला है पवार शासन काल में सामाजिक व्यवस्था थी। तो पवार शासन में जो सामाजिक व्यवस्था हमको देखने को मिलती है यह पितृसत्तात्मक थी, ठीक है। हालांकि मातृसत्तात्मक हमको बहुत कम देखने को मिलती है। जैसे आपने सातवाहन वंश के बारे में सुना होगा, सातवाहन वंश के लोग अपनी माता का नाम पहले लगाते थे, जैसे गौतमी पुत्र सतकर्णी, वशिष्ठी पुत्र पुलमावी आपने सुना होगा। तो सातवाहन वंश के राजाओं में हम कह सकते हैं कि मातृसत्तात्मक उनकी शासन व्यवस्था थी। लेकिन अधिकतर क्या होता है कि जो इंडिया है, इंडिया में जो राजा हुए अधिकतम, वो सभी जो है वो पितृ सत्तात्मक या पितृ प्रधान शासक हुए, यानी कि हमारे यहाँ पर जो सत्ता चलती है सामाजिक, वो पितृ प्रधान ही चलती है, यानी कि घर का सबसे बड़ा मुखिया तो पिता होते हैं या फिर उनका ज्येष्ठ पुत्र होता है, ठीक है। तो इसको पितृसत्तात्मक व्यवस्था माना जाता है, ठीक है। अगला है सामाजिक दृष्टि से तत्कालीन मुख्य नगर कौन सा था? तो तत्कालीन मुख्य नगर श्रीनगर को हम यहाँ पर कह सकते हैं। कारण इसका यह है क्योंकि श्रीनगर जो था उस समय का प्राचीन नगर जो श्रीनगर था, एक तो क्या था कि पवारों की मुख्य राजधानी रही। पवार राजवंश के राजाओं द्वारा इसको बसाया गया। अलग अलग डेट हैं, कुछ कहते हैं कि तेरह सौ अट्ठावन में इसको बसाया गया था, उसके बाद जो धीरे धीरे महिपति शाह के समय में बहुत प्रगति पर था। उसके बाद भी कुछ लोग कहते हैं कि अजयपाल ने सन पंद्रह सौ पंद्रह में इसको राजधानी बना, इसको बसाया, इसका निर्माण किया। पंद्रह सौ सत्रह में यहाँ पर अपनी राजधानी बनाई। इसको गढ़वाल का दिल्ली भी कहते हैं, कई बार उजड़ी भी थी। तो श्रीनगर जो है उस समय का तत्कालीन मुख्य नगर माना जा सकता है। अगला है ब्राह्मणों एवं राजपूतों के मध्य कौन सी विवाह पद्धति थी? तो इसमें जो थी वो ब्रह्म विवाह पद्धति माना जाता है, ठीक है। ब्रह्म विवाह पद्धति को सबसे अच्छा माना जाता था और विवाह और राजपूतों में ज़्यादातर यह विवाह प्रचलित थे। हालांकि राजपूतों में कहीं कहीं पर गंधर्व विवाह और प्रेम विवाह भी देखने को मिलता था, ठीक है। अगला है मानेक बुग्याल कहाँ है, ठीक है। तो मानेक बुग्याल जो है यह उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। अगला प्रश्न है केदारजू कहते हैं, केदारजू कहते हैं थल केदार को, ठीक है। किसे कहा जाता है यह थल केदार, जो आपका स्थित है कहाँ, पिथौरागढ़ में, ठीक है दोस्तों। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और लाइक जरूर कीजिएगा वीडियो को और शेयर भी करना अपने दोस्तों के साथ। इसमें आपको उत्तराखंड की हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी तीनों के साथ एक साथ आपको क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिलेंगे। पवार शासनकाल में प्रचलित औताली क्या था? औताली एक राजस्व कर था, ठीक है। जब किसी की आ, संतान नहीं होती थी या कोई किसी की संतान जो होती थी एक ही संतान होती थी और उसकी मृत्यु हो जाती थी, ठीक है, या किसी की संतान नहीं होती थी, तो ऐसे लोगों की जो ज़मीन थी वो सरकार द्वारा हड़प ली जाती थी और सरकार उससे उससे टैक्स चुकाती थी, इसको राजस्व कर के रूप में उसका इस्तेमाल करती थी या उसको किसी और को किराए पर देती थी। इस प्रकार के कर को औताली कर कहा जाता था। पवार वंश में अत्यधिक प्रचलित था। निम्नलिखित में से कौन सा भूकंप सर्वाधिक तीव्र रहा था? इनमें से सबसे भूकंप जो सबसे तीव्र रहा वो रहा चमोली का भूकंप जो उन्नीस सौ निन्यानबे में आया था। अगला है उत्तराखंड में मा, <clears throat> मामलू क्या है, मामूल क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक भूमि का कर हुआ करता था। अगला है भगवान केदारनाथ का शीतकालीन निवास स्थान कहाँ है? तो भगवान केदारनाथ का जो मंदिर है इसका जो शीतकालीन निवास स्थान है वह ऊखीमठ में स्थित है। ऊखीमठ में भगवान केदारनाथ की जो पूजा होती है वो ओंकारेश्वर मंदिर में होती है और जो इनके जो पुजारी होते हैं केदारनाथ के, जो रावल पुजारी हम बोलते हैं, उनका निवास स्थान भी केदारनाथ का जो पुजारी हैं, इनका जो निवास स्थान है वो भी आपका कहाँ पड़ता है? ऊखीमठ में पड़ता है। और केदारनाथ मंदिर समिति भी ऊखीमठ में ही स्थित है, ठीक है। तो शंकराचार्य द्वारा बनाया गया जो मंदिर है ओंकारेश्वर मंदिर, वहाँ पर इनकी शीतकालीन पूजा होती है। अगला प्रश्न हो जाएगा, पंच केदार वर्ग में निम्नलिखित में से कौन सा एक समाष्ट समिष्ट नहीं है? तो पंच केदार, पांच केदार हैं ये हम जानते हैं, जिसमें से एक केदार इसमें से कौन सा नहीं है आपको बताना है, ठीक है। तो विश्वनाथ जो है इसमें से नहीं है, ठीक है, बाकी सभी हैं। कल्पेश्वर हो गया आपका, तुंगनाथ है, रुद्रनाथ है, ठीक है, मदमहेश्वर है, ठीक है, और रुद्रनाथ है। अगला हो जाएगा, अजयपाल से संधि करने वाला चंद शासक कौन था? अजयपाल से संधि करने वाला चंद शासक जो था वो था आपका कीर्ति चंद। कीर्तिचंद एक पहला ऐसा राजा था चंद वंश का जिसने पश्चिम में जाकर गढ़वाल के राजा अजयपाल को हराया था, जिसमें अजयपाल के द्वारा एक संधि कीर्तिचंद से की गई थी, ठीक है। तो यह युद्ध चौदह सौ इक्यानबे के आसपास, नब्बे इक्यानबे के आसपास हुआ था, ठीक है। तो कीर्तिचंद के द्वारा यह संधि हुई थी। अगला है, अजयपाल द्वारा कौन सी नापतौल पद्धति प्रचलित की गई थी? इसका सही आंसर है पाथा, ठीक है। धूली पाथा नाम का एक बर्तन हम कह सकते हैं या एक ऐसा एक ऐस, इस प्रकार की एक वस्तु थी जिससे हम अनाज को नापतौल करते थे, उसको हम पाथा बोलते हैं, ठीक है। प्राचीन समय में प्रचलित थी। तो इसका शुरुआत जो थी वो अजयपाल के द्वारा की गई थी। माधव सिंह भंडारी किसका सेनापति था? माधव सिंह भंडारी जो सेनापति था यह था महिपति शाह का। माधव सिंह भंडारी को आ, प्रथम इंजीनियर के रूप में भी जाना जाता है। माधव सिंह भंडारी ने अपने गांव क्षेत्र में मलेथा में एक नहर का निर्माण किया था जिसको मलेथा की कूल कहा जाता है, ठीक है। तो माधव सिंह भंडारी बहुत पराक्रम सेनापति था। अगला है, किस पवार शासक की मृत्यु रघुनाथ मंदिर में हुई थी? रघुनाथ मंदिर में जो मृत्यु हुई थी वह हुई थी जयकीर्ति शाह की। ललित शाह के चार बेटे थे, इसमें जयकीर्ति शाह सबसे बड़े थे। ललित शाह की मृत्यु के बाद जयकीर्ति शाह राजा बने, लेकिन जयकीर्ति शाह के समय में बहुत ज़्यादा षड्यंत्र रचे गए और बहुत परेशान उनको किया गया था। उनके खुद के भाई जो थे प्रद्युम्न शाह, उस समय कुमाऊं के शासक प्रद्युम्न चंद के रूप में विराजमान थे। उन्होंने अपने मंत्री यानी कि हर्षदेव जोशी के साथ गढ़वाल पर आक्रमण किया और उन्होंने दो बार आक्रमण करने के बाद काफ़ी परेशान किया। अंततः उन्होंने क्या किया, देवप्रयाग में जाकर, रघुनाथ मंदिर में जाकर आत्महत्या कर ली। कुछ लोग कहते हैं कि उन्होंने जल समाधि ले ली, ठीक है, उनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक। तो जयकीर्ति शाह की मृत्यु रघुनाथ मंदिर में हुई थी। अगला है, नंदा राजजात यात्रा में किस चंद शासक ने छतोली भेजी थी? नंदा राजजात यात्रा में छतोली भेजने की शुरुआत जो हुई थी बाज बहादुर चंद के समय में हुई थी।
आज भी नंद केसरी जो यात्रा का दसवां पड़ाव है, यानी कि जो नंदा राज नंदा राजजात यात्रा का दसवां पड़ाव है नंद केसरी, यहाँ पर आज भी क्या होता है कि कुमाऊं के लोग अपनी कुल देवी की डोलियों के साथ और अपनी छतरी के साथ नंदा राजजात में सम्मिलित होते हैं, ठीक है। अगला है, किस पवार शासक के समय श्रीदेव सुमन की मृत्यु हुई थी? तो श्रीदेव सुमन की जब मृत्यु हुई थी उस समय टिहरी के जो शासक थे वो थे नरेंद्र शाह। नरेंद्र शाह का शासन 1913 से लेकर लगभग 1946 तक रहा। नरेंद्र शाह के समय में कई घटनाएं हुई, जैसे 1930 का तिलाड़ी कांड हुआ, उन्नीस सौ चौवालीस में श्रीदेव सुमन की मृत्यु हुई। इसके अलावा उन्हीं के समय में टिहरी प्रजामंडल की स्थापना भी देहरादून में श्रीदेव सुमन के द्वारा की गई थी, ठीक है। तो श्रीदेव सुमन की जब मृत्यु हुई थी, जब उन कारागार में, तो उस समय नरेंद्र शाह ही मौजूद थे टिहरी के शासक के रूप में। अगला है, किस पवार शासक के दरबार में नवरत्न सम्मिलित थे? तो इसका सही आंसर है फतेहपति शाह। फतेहपति शाह के दरबार में नवरत्नों थे, ठीक है। अगला है, उत्तराखंड में जगवाल फिल्म किस भाषा में बनी थी? तो जगवाल फिल्म जो थी उत्तराखंड की, ठीक है, पहली फिल्म मानी जाती है, यह गढ़वाली भाषा में बनी थी, ठीक है। ये लगभग उन्नीस सौ तिरासी में यह बनी थी और प्रथम फिल्म मानी जाती है। पराशर गौड़ इसके नायक भी थे, इसके निर्माता भी रहे, ठीक है। इसकी नायिका कुसुम बिष्ट थी, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा उत्तराखंड के पर्वतीय क्षेत्र नगरीकरण का प्रतिफल नहीं है? ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, वन्य जीवों में अभिवृद्धि, ठीक है। प्राकृतिक आपदाओं में वृद्धि बिल्कुल सही है, जल प्रदूषण में वृद्धि, जब हमारा नगरीकरण होता है, जब हम कोई भी क्षेत्र से, हम ग्रामीण क्षेत्र से नगर की तरफ तेजी से पलायन करते हैं, तो ऐसे में क्या होता है कि हम बहुत से क्या होता है पर्यावरण को नष्ट करते हैं या पर्यावरण की संपदा को हानि पहुंचाते हैं। तो ऐसे में प्राकृतिक आपदा में वृद्धि हो जाती है, जल प्रदूषण में वृद्धि हो जाती है और जैव विविधता में बहुत ही कमी हो जाती है, ठीक है। अगला है, केदारनाथ आपदा की सच्ची कहानियाँ पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रमेश पोखरियाल निशंक। रमेश पोखरियाल निशंक जो थे हमारे आ, क्या कहते हैं सांसद हैं और भारत के शिक्षा मंत्री भी रहे। उसके बाद अभी इनको हटा दिया गया किसी कारणवश, ठीक है, एचआरडी मिनिस्ट्री में रहे ये। तो रमेश पोखरियाल निशंक ने काफ़ी किताबें यहाँ पे लिखी हैं, राइटर हैं, ठीक है। तो दोस्तों यह आज की वीडियो थी जिसमें हमने बात की थी कुछ बत्तीस से या तीस बत्तीस प्रश्नों की। तो इसी प्रकार से डेली यह वीडियोस लाई जा रही है।